A very good morning friends, welcome in ExamsAdda75. So आज के हमारे सेशन में हम इंग्लिश के ओल्ड पेपर्स को डिस्कस करेंगे और उन क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो प्रीवियस ईयर कहीं ना कहीं आपके क्वेश्चन में पेपर में देखने को मिलेंगे। ओके, सो आप पेन और कॉपी लेके बैठ जाइए क्योंकि हम काफ़ी सारे एरर डिटेक्शन करेंगे जिनको आप नोट करते जाइए जो आपके प्रीवियस ईयर, अ, क्वेश्चन में पूछे गए हैं और होपफुली आपके नेक्स्ट एग्जाम में आपकी हेल्प करेंगे। ओके, सो बढ़ते हैं हम हमारे, अ, इंग्लिश, अ, ओल्ड पेपर्स की ओर। सो, ये क्वेश्चन जैसे इसमें दिया हुआ है, improve the part given in the bold. Tejas says he is already paid me back but I can't remember so have to take his word. Friend, ये सेंटेंस हमें प्रेजेंट टेंस में दिया है। ओके, ते-, तेजस कहता है he is already paid me back, वह मुझे पहले ही, अ, पे कर चुका है। Okay, but I can't remember, but मुझे रिमेंबर नहीं है, so I have to take his word. Okay, so जब भी इस टाइप का कोई अ, सेंटेंस होता है टू टेक his word या like to do something for something else, for something else, that means हमें वो रीज़न बताना पड़ेगा बिहाइंड जिसकी, अ, अ, सारा कॉन्सिक्वेंसेस जो हुआ है वो रीज़न हमें बताना पड़ेगा। ओके, सो इस टाइप का जब भी सेंटेंस आता है सो हमें लास्ट में वो वर्ड बताना पड़ता है। जैसे to take his word for, for किसके लिए, ये जो ऑलरेडी पहले जो, अ, इंसिडेंट हुआ है उस चीज़ के लिए। ओके, सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा option number C, to take his word for it. Okay, ये हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा। बढ़ते हैं अनदर क्वेश्चन की ओर। ओके, सो इसमें दिया है improve the part given in the yellow bold, the worker are hell bent at getting what is due to them. Okay friend, so यहाँ पे हमें एक ईडियम एंड फ्रेसेस दिया है टू बी वेरी, मतलब, अ, ये जो होता है हेल बेंट एट गेटिंग, पहले तो यहाँ पे हमें, अ, प्रपोजिशन का मिस्टेक है। ओके, because यहाँ पे एट नहीं आएगा, ये प्रपोजिशन होती है hell bent on getting. Okay, जिसका मतलब होता है टू बी वेरी डिटर्मिनल, मतलब किसी काम को पूरी इच्छा शक्ति के साथ करना, पूरी डिटर्मिनेशन होके करना। ओके, सो यहाँ पे होता है hell bent on getting, option number A right होगा। Okay, improve the part given in bold, यहाँ पे हमें फाइंड करना है। ओके, सो क्वेश्चन को रीड करते हैं। Tax payers are to be conscious their privilege, tax payers को अपने, अ, जो, अ, विशेष अधिकार होते हैं उनके बारे में बहुत ज़्यादा कॉन-, कॉन्सी-, कॉन्शियस होना चाहिए, मतलब जागरूक होना चाहिए, उन्हें नॉलेज होना चाहिए। ओके, सो यहाँ पे हमारा Are to को हमें फाइंड करना है कि, कि ये राइट है या फिर रॉन्ग है। जो हमारे सेंटेंस है ये एक प्रकार से हमें सजेशन दे रहा है कि टैक्स पेयर्स को, जो टैक्स देने वाले लोग हैं, उनको अपने विशेष अधिकार के प्रति जागरूक रहना चाहिए। ओके, तो जब भी इस टाइप का कोई सेंटेंस होता है जिसमें हमें एडवाइस दी जाती है, वहाँ पे हम मॉडल्स का यूज़ करते हैं। ओके, मॉडल्स वर्क का यूज़ किया जाता है। जहाँ पे हमें कोई भी चीज़ नेसेसरी होती है, बहुत ज़्यादा नेसेसरी होती है, वहाँ पे हम मस्ट और टू का यूज़ करते हैं, जो हमारी एक फंडामेंटल ड्यूटी बताता है। ठीक है, सो यहाँ पे हम tax payers ought to be conscious their privilege. Okay, option number third right option हो जाएगा। यहाँ पे दिया है each item in this section consist of a sentence with a bold word followed by four words. Okay, so यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली हमें यहाँ पे इसका सिनोनिम्स बताना है, similar in the meaning. Okay, synonyms पूछा है। ठीक है, सो हमारा वर्ड है ऑब्लिटरेट। ओके, सो ऑब्लिटरेट मतलब होता है किसी चीज़ को यूटरली डिस्ट्रॉय कर देना, मतलब बहुत गंदे तरीके से उसे बर्बाद कर देना या फिर उसे पूरी तरह से डिसमिस कर देना। ओके, सो यहाँ पे हम ऑप्शन, चारों ऑप्शन का मतलब देख लेते हैं फ्रेंड, क्योंकि आपको इससे आपका वोकैब भी स्ट्रांग होगा। जैसे डेमोलिश, डेमोलिश मतलब होता है किसी चीज़ का उन्मूलन करना, ठीक है, जड़ से उसे फिनिश कर देना। एक्सटिंग्यूज भी इसका सिनोनिम्स ही होता है, समथिंग इरेज करना, इरेज करना है किसी चीज़ को पूरी तरह से मिटा देना, बर्बाद कर देना। और चेंज मतलब होता है परिवर्तन। ओके, सो आप समझ गए होंगे, इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा इरेज करना। ओके, यहाँ पे भी हमें सिमिलर पूछा हुआ है। ओके, सिमिलर हमें बताना है। इनएफेबल, इनएफेबल मतलब फ्रेंड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, काफ़ी बार पूछा जाता है एंटोनियम सिनोनिम्स के फॉर्म में या फिर डायरेक्ट इसका मतलब पूछ लिया जाता है। ओके, सो यहाँ पे हमें एक सेंटेंस फॉर्मेशन के आ, मतलब में पूछा गया है। सबसे पहले तो इनएफेबल का मतलब आपको पता होना चाहिए। इसका मतलब होता है एक ऐसी चीज़ जो कि अवर्णनीय है, जिसका हम डिस्क्राइब नहीं कर सकते, डिस्क्राइब करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही हो। ठीक है, ऑप्शन पढ़ते हैं। That which can not be rubbed out, no. Incapable of being understood, ये भी समथिंग हो सकता है, बट अभी हम और ऑप्शन देखते हैं। That which is too greater to be expressed in word, okay, अवर्णनीय, जैसे कोई पोएम रहती है, ठीक है, जिसमें कोई जैसे फिलोसोफर काफ़ी सारी ऐसी बातें कर देते हैं जो हमें समझ नहीं आती, या फिर जो समझना बहुत ही, जैसे प्रकृति का वर्णन होता है, ओके, सो बहुत ज़्यादा अवर्णनीय होता है, कोई भी चीज़ जो रहती है ना वो अवर्णनीय, या जिसके बारे में हमारे पास वर्ड ही नहीं बोलने के लिए। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर थ्री।
आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे दिया है each items in the sessions would be similar in the meaning. हमें फाइंड करना है कि किस वर्ड का सिमिलर मीनिंग होगा। ओके, सो एडिफाइंग, एडिफाइंग मतलब होता है किसी को इंस्ट्रक्शन देना, अपने वर्ड्स में किसी को इंस्ट्रक्शन देना या सजेशन करना, इंस्ट्रक्शन देना, ठीक है। ये इंस्ट्रक्शन किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं, ठीक है। जैसे आपको एग्जामिने-, एग्जामिनेशन हॉल में जाने से पहले आपको इंस्ट्रक्शन दी जाती है, गाइडलाइन प्रोवाइड की जाती है। ओके, सो हम मतलब जानते हैं टेडियस। टेडियस मतलब होता है कोई चीज़ बहुत ही ज़्यादा बोरिंग, उदास, ट्राइट, ठीक है। ये ट्राइट जो होता है ये इसका एक फेमस सिनोनिम्स है, ये आप लिख लें, ट्राइट हो गया, ठीक है। In need of eating, editing, no, ये तो बिल्कुल भी नहीं है। इंस्ट्रक्टिव, जैसा हमने आपको बताया, एडिफाइंग का मतलब होता है to give instruction to someone. Okay, exciting, no, बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाना, एक्साइटेड हो जाना। Meaning, most nearly opposite meaning in the word. हमें इस सेंटेंस में शैली, शैबली, शैबली वर्ड का हमें यहाँ पे, एंटोनिम्स uh, बताना है। सबसे पहले तो हमें शैबली की स्pe-, मतलब पता होना चाहिए फ्रेंड कि शैबली का मतलब क्या होता है। ओके, शैबली, शैबली मतलब होता है एक ऐसी चीज़ जो बहुत ही ज़्यादा अनसिविलाइज्ड हो, ठीक है, असभ्य हो, दिखने में इम्प्रॉपर हो, बेढंग हो, जिगजैग हो, जो हमें समझ में ना आए, स्ट्रेंज हो। ओके, सो यहाँ पे हम सैबली, इसका उप-, हम सारे वर्ड का मतलब देखते हैं। डिसेंटली, डिसेंटली मतलब होता है वेरी, बहुत ज़्यादा सिविलाइज्ड चीज़ें, बहुत ज़्यादा इन प्रॉपर वे, डिसेंट है। ओके, प्रोफेशनल है। ब्यूटीफुली, ओके, ब्यूटीफुल मतलब होता है सुंदरता। एक्स्ट्रावेगेंटली मतलब बहुत ज़्यादा खर्च करना। स्कैंटिटी, स्कैंटिटी मतलब किसी चीज़ की कमी होना। सो यहाँ पे डिसेंटली सैबली का एग्जैक्ट अपोजिट होगा। ओके, राइट ऑप्शन हो जाएगा हमारा option number A. Most nearly opposite in the meaning, हमें most nearly friend meanings two types ही होती है। यदि आपको एंटोनियम्स में उसका सिनोनिम्स बताना है, एंटोनियम्स में सिनोनिम्स बताना है, या फिर आपको परफेक्ट एंटोनियम्स बताना है। ओके, सो यहाँ पे हमें परफेक्ट एंटोनियम पूछा गया है। अर्बेन, अर्बेन का मतलब होता है बहुत ज़्यादा शिष्टाचार की बात की जाती है, गुड मैनर, सभ्य या सिविलाइज, इसका एक हमने पढ़ा था अभी सिनोनिम्स। ओके, तो, अ, हम यहाँ पे देखेंगे इसके सारे ऑप्शन, ठीक है। सिविलाइज, सिविलाइज मतलब होता है बहुत ज़्यादा सभ्य या बहुत ज़्यादा good manner, good terms, conditions. Okay, slow मतलब होता है वेरी स्लो। रूड मतलब बहुत ज़्यादा रूड या फिर इसका बिहेवियर बहुत ज़्यादा रिडिकुलस हो, ठीक है।
फुलिश मतलब मूर्ख। ओके, सो हमें इसका अर्बेन जिसका मतलब होता है शिष्टाचार या सिविलाइज, इसका एंटोनियम्स बताना है। तो इसका एंटोनियम्स ये सारे कहीं ना कहीं पॉजिटिव साइन की ओर शो कर रहे हैं, ठीक है, बट जो रूड है वो निगेटिव साइन की ओर शो कर रहा है। रूड जो होगा वो हमारा अर्बेन का परफेक्ट एंटोनियम्स होगा। ओके, सो हम बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की ओर। Most nearly opposite in the meaning to the word, मतलब यहाँ पे भी हमें मोस्ट नियरली अपोजिट मीनिंग बतानी है। किस वर्ड की? थ्रिफ्टी। थ्रिफ्टी वर्ड की हमें यहाँ पे मोस्ट अपोजिट मीनिंग बतानी है। थ्रिफ्टी मतलब होता है बहुत ज़्यादा कंजूस, जो बहुत ज़्यादा माइज़र हो, माइज़र भी एक कंजूस वर्ड के लिए यूज़ किया जाता है, M I S E R. Okay, miser है, ठीक है, थ्रिफ्टी है, स्टिंगी है, ये सारे वर्ड जो होते हैं वो कंजूसीपन को इंडिकेट करते हैं। ओके, सो यहाँ पे एक्सपेंसिव मतलब बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करना, एक्स्ट्रावेगेंट भी इसका सिनोनिम्स है, बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करना। इकोनॉमिकल मतलब होता है एक प्रकार से जो आ, मतलब कम पैसे खर्च करता है, कंजूस हो। ओके, एंड गुड मतलब गुड तो गुड होता है। तो हमें थ्रिफ्टी वर्ड उसका परफेक्ट एंटोनियम से बताना है। तो एक्स्ट्रावेगेंट जो बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करना और थ्रिफ्टी जिसका मतलब होता है पैसे खर्च ना करना, कंजूसी दिखाना, तो इसका मोस्ट एंटोनिम्स हो जाएगा एक्स्ट्रावेगेंट। ओके, सो देखते हैं, select the word with the correct spelling. हमें करेक्ट स्पेलिंग बताना है, चार ऑप्शन हमें दिए हैं, बताना है किसकी ऑप्शन स्पेलिंग बहुत ज़्यादा करेक्ट है। ओके, बहुत ज़्यादा क्या करेक्ट है, जिसकी स्पेलिंग करेक्ट है। ओके, सो यहाँ पे हम देखते हैं, पहला वर्ड है कैटावाउल। ठीक है, कैटावाउल, कैटावाउल का मतलब होता है, पहले तो इसकी स्पेलिंग जो है वो गलत है। अब गलत कहाँ पे है, क्योंकि C A T E R W A U L होता है, यहाँ पे ए की जगह यू आएगा। ओके, सो दूसरी स्पेलिंग वोकेबुलरी, ठीक है, वोकेबुलरी ये सही है। क्वेश्चनेरियन, ओके ये भी सही है। इंडोक्ट्रिनेट, इंडोक्ट्रिनेट जो है वह गलत है, ठीक है। देखो इंडोक्ट्रिनेट का मतलब होता है इंस्ट्रक्शन देना, किसी इंसान को इंस्ट्रक्शन देना, ठीक है। और कैटावाउल, कैटावाउल का मतलब होता है कंप्लेन करना। ओके, कंप्लेन करना या फिर प्रोटेस्ट करना, जैसे रोड किनारे लोग प्रोटेस्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा नॉइसली या हार्शली प्रोटेस्ट करना, अपनी आवाज़ को कंप्लेन के फॉर्म में रिफॉर्म करना। ओके, इसका मतलब होता है कैटावाउल। सो हमें बताना है किसकी स्पेलिंग हमारी करेक्ट है, इसकी स्पेलिंग गलत है, इंडोक्ट्रिनेट। ओके, In vocabulary spelling R L A आता है, क्वेश्चनेरियन ये भी गलत है। सो राइट ऑप्शन है हमारा इंडोक्ट्रिनेट, जिसका मतलब होता है इंस्ट्रक्शन देना। ओके, सो आगे बढ़ते हैं, हमें select the word with the correct spelling, ये हमने अभी कर लिया है। Select the word with the correct spelling. Multitudinous, multitudinous friend ये आपको पता होगा, इसकी स्पेलिंग जो होती है ना ये हमारी है multitudinous, D I N O U S होता है मल्टी। ओके वन मिनट, ये multi spelling M U L T I tude T U D E होती है, लेकिन अपन यदि इसको हम एडजेक्टिव बता रहे हैं तो यहाँ पे ई हट के D I N O U S बन जाएगा। ओके, सो ये हो गया multitudinous. The scientific study of the punishment of criminals and prison management. Friend ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है जो काफ़ी बार पूछा जाता है। ठीक है, पेनोलॉजी, पेनोलॉजी जो होता है इसका मतलब होता है study of the prison, study of the prison, penology. Okay, so numerology जिसमें हम नंबर्स की स्टडी करते हैं। फेनोमेनोलॉजी, ठीक है, जिसमें हम एक प्रकार की स्टडी करते हैं जिसमें ह्यूमन की कॉन्शियसनेस, उसका जागरूकता, सेल्फ अवेयरनेस की स्टडी की जाती है। ओके, मतलब मानव विकास की स्टडी की जाती है, ह्यूमन डेवलपमेंट। क्रिमिनोलॉजी आपको पता है अपराध शास्त्र होता है जिसमें हम क्राइम के बारे में स्टडी करते हैं। Okay, a place that is extremely beautiful and where everything seem perfect. एक ऐसी दुनिया, एक ऐसा जगह जहाँ पे सब कुछ बहुत ज़्यादा परफेक्ट होता है और बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होता है। फ्रेंड ये एक प्रकार का वर्ड होता है जो इन इमेजिनरी से काउंट किया जाता है। यूटोपिया, यूटोपिया मतलब होता है एक ऐसी दुनिया जहाँ पे सब कुछ हमारी इमेजिनेशन के अकॉर्डिंग परफेक्ट होता है, बट ऐसा रियल में होता नहीं है। ठीक है, इसके साथ हम और वर्ड जो हैं हम उसका मतलब जानते हैं, जैसे रेंड रेंडेवस, ठीक है, इसका मतलब होता है दो लोगों द्वारा जो पहले से जगह और समय को डिसाइड करके एक मीटिंग अरेंज की जाती है, ठीक है, उसे हम बोलते हैं रेंडेजस। ओके, सो ये एक प्रकार से शेवनी, शेवनी मतलब होते हैं नॉर्थ अमेरिका में रहने वाले ट्राइबल जो लोग होते हैं, ट्राइबल जो कास्ट होती है उसके लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है। ओके, अब यहाँ पे एक हमने नरेशन का क्वेश्चन उठाया है, choose the most appropriate option in the change the narration of the given sentence. Okay, तो सेंटेंस पढ़ लेते हैं। Please take me to my room said the girl. Girl कहती है कि उसे उसके रूम पे ले जाएं please.
Okay, request कर रही है। सबसे पहली बात तो यहाँ पे ये प्लीज़ हमें समझ में ही आ रहा है, इससे मतलब समझ में आ रहा है कि ये रिक्वेस्ट कर रही है। सो, जब भी हम रिपोर्टेड स्पीच का जो कॉमा है वो खोलेंगे तो यहाँ पे हम रिक्वेस्ट वर्ड यूज़ करेंगे। Okay, so she wanted, hoped, request and prayed. So हमें पहले ही पता चल जा रहा है, हमें यहाँ पे आगे ऑप्शन में सेंटेंस बनाने के लिए किसी भी प्रकार की टेंस की देखने की ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे सीधे सीधे रिक्वेस्ट वर्ड हमें दिख गया है। ओके, सो हमारा राइट ऑप्शन होगा option number C. Okay friends, so आज हमने ये इंग्लिश के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर सॉल्व किए हैं जो कि हमने प्रीवियस क्वेश्चन पेपर से उठाए हैं। सो, ऐसे ही हम अपनी टेस्ट सीरीज चलाते रहेंगे जिसमें हम आपको इंग्लिश से रिलेटेड बेसिक से सारे मॉडरेट लेवल से लेते हुए हाई लेवल के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है, जो आपके एग्जाम में बहुत सारे हेल्प करेगी आपकी, ठीक है। सो आप ExamsAdda देखते जाइए, उसके साथ ही आपको daily current affairs का वीडियो भी सुबह नौ बजे प्रोवाइड हो जाता है। ओके, इसके साथ ही हम आपको रीजनिंग और मैथ्स के लिए भी टेस्ट सीरीज लाने वाले हैं। सो ExamsAdda75 के साथ बने रहिए and thank you for watching.